शीराम दोस्तों तो कैसे आप लोग आयोबा बच्चे होगे तो हम फिर से आज़रा नई वीडियो के साथ जिसना मैं कराने वाला हूँ आज बाइचर ट्रैसक्व का वर्काओ तो चलिए वर्काओट स्टाट करें ज्यादा देर नी करते चलिए एक्सराइज करने वाले केवल करने रिस्ट इस तरीकित रखेंगे नौर्बर ठीक्या लास्ट पकड़ें यहां पर यहां पकड़ें बस एल्बो आगे की साथ थोड़ा ग चलिए साथ आठ नो रिष्ट ऐसे बैंड नहीं होगी ठीक है उसको ना स्टॉंग करके रख एक्टम हार चलिए और यहल्बो जादा आगे नहीं लेंगे कि स्टार्ट करते हैं कि एल्बो को कंट्रूल करते हुए हलका सा बैक रखेंगे एल्बो को हलका सा हां और रिस्ट को एकदम एक कॉल करके रखेंगे ज्यादा बैंड नहीं करेंगे करते हैं अपने एक्सराइज पुली पुश्डाओं चलिए हां एल्बो को एक जगा कंट्रोल करके हलका सा ठीक है रिस्ट को सीधा रखेंगे यह चलिए यहां से उपर लेकर के जाएंगे सिफितना यह एक दो चलिए तीन यहां तक लेकिया यह चार एल्बों नहीं आने च छे हां हाथ पुरा सीधे नीचे होगा साथ चलिए आठ नो एल्बों पीछे नी जानी चीए दस ग्यारा चलिए बारा एक लास पंदरा रेस्ट तुसे एकन सेकंड सेट स्टार्ट करते हैं चलिए तो एल्बों को ना ज्यादा मूव नहीं करेंगे एक जगा रखेंगे एल्बों को और इस टेक दम सीधी करके वान टू थ्री बहुत अच्छे फोर फाइफ प्रोपर ले करके जाएंगे एक सिक्स हाफ सेवें एट बहुत अच्छे माइन टैन लाविन तोल्ट थर्टी एक लास सेगेंड साथ स्टार्ट करते हैं चलिए काफी लोग क्या करते हैं इसमें हैवी वेट कर लेता ना फिर शोल्डर का मूव होने लग जाता है तो हलका सा एल्बोर डाउन करके रखेंगे हलका सा हाँ चलिए अगर आप बिगनर हो तो वेट लाइट ही ले वरना आपके शोल्डर मूव करेंगे इसमें तो पहले पोस्चर को कंट्रोल करते हुए ठीक है चंबल ओबरेड तो इसमें थोड़ा एल्बो को कंट्रोल करते हुए चलिए और हाथ को पूरा स्टेट करेंगे अब अच्छे आप इसको ना खड़ा खड़े होके भी कर सकते हैं चलिए इसमें सेट स्टार्ट करते हैं चलिए इसमें एल्बो को ज्यादा मूव नहीं करेंगे आगे के लिए कि अपना सेट स्टार्ट करते हैं तो यह बहुत स्लो स्लो करना है जाद एकड़म स्पीड से नहीं करना और ज्यादा शोल्डर को मूव नहीं करना एक जगा बॉड़ि को गरते हो और अल्बो को कंट्रोल करते हुए इसी तरीके से करते हैं कि लास्ट एक्सरसाइज करते हैं ट्रैसेप्स की चलिए थोड़ा डाउन जाएंगे इसमें क्या करना है आपको पैरों से नहीं उठना और जो हाथ रहेंगे न मैं देखा देता हूं एक बारी जो आपके हाथ रहेंगे वो थोड़ा हिप्स के पास रहेंगे थोड़ा अंदर की साइट सेकंड सेट स्टार्ट करते हैं तो यह आपको फ्री वेट ही करने है ठीक है और पोश्चर का ध्यान रखना है पोश्चर इसी तरीके से रहेगा जैसे मैंना अभी बता दिया था आपको और वेट ज्यादा है भी लेना नहीं है ठीक है आपको दो दो सेट करने है और फेलियर करने है पहले इस तरीके से करना है चेंज फिर ना इस तरीके से करेंगे पुरा ऐसे करिए हाँ उपर के लिए चलिए अब चेंज करेंगे चलिए थोड़ा आगे हो जाई हलका सब आगे हो जाई है अब करेंगे तो यहीं हमारा वर्काउट फिनिश होता है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब परें और वीडियो को लाइक करेंगे झाल झाल